हेलो बच्चों, क्लास सेवेंथ। तो लास्ट क्लास में बच्चों चैप्टर फर्स्ट के एक्सरसाइज 1.3 के क्वेश्चन नंबर सेवन तक हमने किया था। अब हम कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर एट। तो देखो क्वेश्चन एट में क्या लिखा है, a cement company earns a profit of rupees eight per bag of white cement sold and loss of rupees five per bag of grey cement sold. एक सीमेंट बनाने की कंपनी है जिसको आ, सीमेंट का, वाइट सीमेंट का जब वो एक बैग बेचते हैं तो उनको एट रुपीज़ का प्रॉफिट होता है हर बैग पे, और ग्रे सीमेंट के बैग को बेचते हैं तो उन्हें लॉस होता है फाइव रुपीज़ का एक बैग पर। ओके, तो फिर हमसे क्वेश्चन पूछा है कि the company sells three thousand bags of white cement and five thousand bags of grey cement in a month, what is its profit और लॉस। तो वो कंपनी किसी मंथ में थ्री थाउजेंड बैग्स बेचती है वाइट सीमेंट के और फाइव थाउजेंड बैग्स बेचती है ग्रे सीमेंट के, तो उसको प्रॉफिट होगा या लॉस होगा वो हमें बताना है। ठीक है, तो देखो जैसे कि क्वेश्चन में लिखा हुआ है कि वन वाइट सीमेंट का बैग बेचने पे उनको प्रॉफिट होता है कितना, एट रुपीज़ का, और ग्रे सीमेंट का बैग बेचने पे उनको लॉस होता है कितना, फाइव रुपीज़ का। तो profit of one bag of white cement is equal to rupees eight and loss of one bag of grey cement is equal to rupees five. Okay, तो उस मंथ में उन्होंने कितने बैग बेचे हैं, थ्री थाउजेंड बैग्स बेचे हैं वाइट सीमेंट के। तो प्रॉफिट कितना आएगा उनमें, profit on selling three thousand bags of white cement. तो एक बैग वाइट सीमेंट के एक बैग पे प्रॉफिट मिलता है एट रुपीज़ का, तो थ्री थाउजेंड बैग्स पे कितना प्रॉफिट मिलेगा, थ्री थाउजेंड को एट से मल्टीप्लाई कर देंगे, ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ का प्रॉफिट मिलेगा। ठीक है, और उन्होंने फाइव थाउजेंड बैग्स बेचे हैं किसके, ग्रे सीमेंट के। तो ग्रे सीमेंट का बैग बेचने पे उनको लॉस होता है, और कित-, एक बैग बेचने पर कितना लॉस होता है, फाइव रुपीज़ का। तो फाइव थाउजेंड ग्रे सीमेंट के बैग बेचने पर उनको कितना लॉस होगा, loss of selling five thousand bags of grey cement. तो फाइव थाउजेंड को फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे, क्योंकि एक ग्रे सीमेंट का बैग बेचने पे फाइव रुपीज़ का लॉस होता है। तो फाइव थाउजेंड ग्रे सीमेंट के बैग बेचने पे कितना लॉस होगा, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज़ का लॉस होगा। ठीक है, तो अब देखो टोटल उनको लॉस हुआ या प्रॉफिट, तो देखो प्रॉफिट का अमाउंट कितना आया ट्वेंटी फोर थाउजेंड और लॉस का अमाउंट कितना आया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। तो दोनों में से ज्यादा क्या है, लॉस का अमाउंट ज्यादा है, तो इसका मतलब क्या है कि उनको लॉस हो गया। ठीक है, तो टोटल लॉस कितना हुआ, जो जितना लॉस हुआ है उसमें से प्रॉफिट का माइनस कर दो, तो loss twenty five thousand rupees था और प्रॉफिट हुआ था ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ का। तो अगर हम माइनस कर दें और देखें तो उन्हें टोटल लॉस कितना हुआ, रुपीज़ थाउजेंड का उनको टोटल लॉस हुआ। ठीक है, क्योंकि उन्होंने three thousand bags white cement के बेचे थे तो उसमें तो प्रॉफिट हुआ ट्वेंटी फोर थाउजेंड रुपीज़ का, लेकिन साथ में उन्होंने five thousand bags grey cement के बेच दिए जिसमें उन्हें लॉस हुआ ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ का। तो दोनों में से लॉस की जो अमाउंट है वो ज़्यादा है तो इन टोटल उनको क्या हुआ है? लॉस हुआ है। और कितने रुपए का लॉस हुआ है? थाउज़ेंड रुपीज़ का लॉस हुआ है। ओके तो इसका फ़र्स्ट पार्ट था। सेकंड देखो What is number of white cement bag it must sell to have neither profit nor loss if the number of grey bag sold is 6400 bags? तो फिर पूछ रहा है कि कंपनी को कितने वाइट सीमेंट के बैग्स बेचने चाहिए जिससे उसको ना प्रॉफिट हो और ना लॉस हो। ठीक है? ग्रे बैग्स तो कितने बेच रही है कंपनी वो क्वेश्चन में गिवन है कि 6400 बैग्स तो वो ग्रे बेच रही है और उसके साथ ये पूछा है कि कितने वो वाइट सीमेंट के बैग्स बेचे। Six thousand four hundred bags तो ग्रे के बेच रही है और उसके साथ यूँ पूछा कि वाइट सीमेंट के वो कितने बैग बेचे कि इनसे तो लॉस होगा तो इनसे जो लॉस होगा वो इस वाइट सीमेंट के कितने बैग बेचे कि इससे जो लॉस हो वो इनसे होने वाले प्रॉफिट के बराबर हो जाए। ठीक है, फिर ना उसको प्रॉफिट हो और ना लॉस हो। ठीक है तो देखो वाइट सीमेंट के बैग्स किस अमाउंट नंबर हमें निकालना है तो हम उसको एक्स मान लेते हैं। Let the number of bags of white cement be X ठीक है, और फिर हमने किस टाइप से कंडीशन निकालनी है कि ना प्रॉफिट हो, ना प्रॉफिट ना लॉस हो। तो यानी प्रॉफिट और लॉस दोनों इक्वल अमाउंट होना चाहिए। और ग्रे बैग के ग्रे बैग कितने बेचे हैं? सिक्स थाउज़ेंड फोर हंड्रेड तो देखो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लॉस और प्रॉफिट इक्वल होना चाहिए, ठीक है? क्वेश्चन में कह रहा है कि वो कितने बैग सोल्ड करे वाइट सीमेंट के कि जिससे जितना उसको लॉस हो रहा है ग्रे सीमेंट बेचने से उतना ही उसको प्रॉफिट हो जाए और दोनों इक्वल हो जाए। तो loss is equal to profit तो देखो लॉस ग्रे सीमेंट के बैग बेचने से उनको लॉस होता है और कितने बेच रहे हैं वो? Six thousand four hundred bags बेच रहे हैं। और एक बैग पे कितना लॉस होता है? फाइव रुपीज़ का। तो six thousand four hundred bags पे कितना लॉस होगा? फाइव को इससे मल्टीप्लाई कर देंगे। तो थर्टी टू थाउज़ेंड रुपीज़ का लॉस हो जाएगा। प्रॉफिट तो अभी बैग्स तो हमें पता नहीं है वो कितने बेचे, वो तो हमने निकालने हैं वाइट सीमेंट वाले बैग्स। लेकिन प्रॉफिट कितना होता है एक बैग पे? एट रुपीज़ का। तो हमने एक्स बैग्स माने हैं तो एक्स मल्टीप्लाई एट, ठीक है? फिर ये एक्स इसके साथ मल्टीप्लाई में है, इसको इधर लेके आएँगे तो ये डिवाइड में आ जाएगा। फिर इनका डिवाइड करेंगे तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी फोर थाउज़ेंड आ जाएगी, ठीक है? तो एक्स यानी एक्स हमने किसको मान के चले थे? एक्स एक्स हमने माना था number of bags of white cement. White cement के बैग हमने एक्स माने थे और एक्स की वैल्यू अभी हमने निकाली तो कितनी आ गई? फोर थाउज़ेंड जो आया है वो क्या है? वाइट सीमेंट के बैग्स की नंबर आ गया। तो अगर company four thousand white cement के बैग्स बेचेगी, सिक्स थाउज़ेंड फोर हंड्रेड ग्रे सीमेंट के बैग्स के साथ तो उसको ना लॉस होगा और ना ही उसको प्रॉफिट होगा। Four thousand bags of white cement must be sell to have neither profit nor loss. ठीक है, six thousand four hundred bags तो उस ग्रे सीमेंट की सेल कर ही रहा था, उसके साथ अगर वो four thousand bags white cement के भी सेल कर देगा तो उसको ना ही प्रॉफिट होगा ना ही लॉस, क्योंकि जितना उसको प्रॉफिट होगा उतना ही उसको लॉस हो जाएगा, तो दोनों चीजें बराबर हो जाएँगी। ओके, यही हमें निकालना था कि वो कितने बैग सेल करे जिससे उसको ना प्रॉफिट हो ना लॉस हो। ओके, तो ये था question number eight. Question number nine देखो, replace the blank with an integer to make it a true statement. तो यहाँ पे ब्लैंक में क्या आएगा वो हमें फिल करना है। तो देखो थ्री मल्टीप्लाई, यहाँ पे क्या आएगा वो हमें नहीं पता, तो हम उसको एक्स लिख लेते हैं, इज इक्वल टू में है ट्वेंटी सेवन। ठीक है, अब हमें एक्स मतलब यहाँ की वैल्यू निकालनी है, तो एक्स के साथ कुछ भी डिजिट मल्टीप्लाई में होती है उसको जब हम उधर की साइड ले जाते हैं तो वो डिवाइड में आ जाती है, और डिवाइड में होती है तो इधर आके मल्टीप्लाई में हो जाएगी। तो ये थ्री माइनस थ्री इसके साथ मल्टीप्लाई में इधर ले आते हैं तो ये डिवाइड में हो जाएगा। ठीक है, फिर इनका डिवाइड करेंगे तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन, और ये माइनस का साइन लग रहा है तो ये माइनस लगा रहेगा, तो हमारे एक्स की वैल्यू क्या आ गई माइनस नाइन, या कि यानी कि यहाँ पे जो आंसर है वो क्या आएगा माइनस नाइन आएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखो बी पार्ट फाइव मल्टीप्लाई, ये वैल्यू हमें निकालनी है, is equal to minus thirty five, तो फाइव मल्टीप्लाई एक्स मान लेते हैं और माइनस इज इक्वल टू में माइनस थर्टी फाइव। फिर अभी बताया था एक्स के साथ जो डिजिट मल्टीप्लाई में है उसको हम इधर ले आएँगे, इधर लाएँगे तो वो डिवाइड में हो जाएगी, फिर इनका डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा सेवन, और माइनस का साइन लग रहा है तो माइनस का सेवन, तो आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा माइनस का सेवन। ठीक है, ऐसे ही इसका सी पार्ट है। ठीक है, जैसे ये वाले ऐसे ही ये वाला है, ऐसे ही ये है, बस इसमें एक्स आगे लिख लेंगे वो कुछ फर्क नहीं पड़ता, फाइव मल्टीप्लाई एक्स लिखो या एक्स मल्टीप्लाई फाइव वो एक ही बात है। ऐसे ही एक्स मल्टीप्लाई माइनस एट लिखो या एक्स मल्टीप्लाई माइनस ट्वेल्व और एक्स की वैल्यू निकालनी, तो ये दोनों पार्ट खुद सॉल्व करने हैं। ठीक है, तो ये हमारे एक्सरसाइज वन पॉइंट थ्री जो है वो कंप्लीट हो गई है। नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे एक्सरसाइज वन पॉइंट फोर, इसको अपनी नोटबुक्स में नोट कर लेना, अच्छे से वीडियो को समझना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।